आज के इस वीडियो में बात करेंगे सुपरस्टार Salman Khan के टाइगर 3 के world wide box office collection के बारे में और इस हफ्ते रिलीज होने जा रही Ranbir Kapoor की Animal, विक्की कौशल की Sam Bahadur के एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में, तो पैन इंडिया सुपरस्टार Prabhas की भी Salaar के ओवरसीज एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में और जानेंगे इन सभी फिल्मों ने दुनिया भर से कितने करोड़ की कमाई की। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। सबसे पहले अगर बात करें मेघना गुलजार के डायरेक्शन में बनी फिल्म Sam Bahadur के बारे में, जिस फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल, फतिमा सना शेख, सानिया मल्होत्रा। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म रिलीज होगी 1 दिसंबर को और इस फिल्म का मुकाबला है Ranbir Kapoor की मोस्ट अवेटेड फिल्म Animal के सामने। हालांकि Animal का बज़ इस वक्त सातवें आसमान पर है, लेकिन कहीं ना कहीं Sam Bahadur भी ग्राउंड लेवल पर एक अच्छा खासा एक्साइटमेंट ऑडियंस के बीच में जनरेट करने में कामयाब रही है, जिसके चलते दोस्तों इस फिल्म की एडवांस बुकिंग जब आज सुबह शुरू हुई तो फिल्म को एडवांस बुकिंग में एक तरह से काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि यहां पर फिल्म Sam Bahadur ने एडवांस बुकिंग में अभी तक 32 लैक्स यानी कि 32 लाख रुपए की कमाई की है, जो कि कुछ घंटों के हिसाब से अच्छा खासा रिस्पॉन्स है। यहां पर गौर करने वाली बात यही है कि इस फिल्म का मुकाबला Animal से होगा, उसके बावजूद भी फिल्म को एडवांस बुकिंग में बढ़िया रिस्पॉन्स मिला है। हालांकि देखते हैं कि 1 दिसंबर को Animal और Sam Bahadur में बॉक्स ऑफिस पर कौन सी फिल्म ऑडियंस को ज्यादा पसंद आती है। लेकिन दोस्तों बात करें दो हफ्ते पहले रिलीज हुई pan India film Jigarthanda double X के Box office collection के बारे में, तो कार्तिक सुब्बाराज के डायरेक्शन में बनी जिगर थंडा डबल एक्स, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे राघवा लॉरेंस, इस फिल्म को सिनेमा घरों में हिंदी, तमिल, तेलुगु तीन भाषाओं में रिलीज किया था। बात करें फिल्म के टोटल कलेक्शन के बारे में तो जिगर थंडा डबल एक्स ने अभी तक तमिलनाडु से ग्रोस कलेक्शन 40 करोड़ का किया है, वही आंध्र प्रदेश और निजाम से 5 करोड़ 50 लाख रुपए, तो केरला से फिल्म का ग्रोस कलेक्शन 3 करोड़ 75 लाख रुपए का रहा। वही कर्नाटका से फिल्म ने 4 करोड़ की कमाई की और नॉर्थ इंडिया से 1 करोड़ रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से 11 करोड़ कमाए। और इसी के साथ दोस्तों जिगर थंडा डबल एक्स का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन पैंसठ करोड़ 25 लाख रुपए का हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म दुनिया भर में पैंसठ करोड़ से ज्यादा की कमाई कर चुकी है। लेकिन अब अगर बात करें मेगा स्टार Salman Khan के फिल्म टाइगर 3 के बारे में, तो दीपावली के मौके पर रिलीज हुई टाइगर 3, जिस फिल्म में Salman Khan के साथ में कैटरीना कैफ, इमरान हाशमी देखने को मिले थे। मनीष शर्मा के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म को हिंदी, तमिल, तेलुगु तीन भाषाओं में रिलीज किया था। फिल्म को सिनेमा घरों में आज दो हफ्ते कंप्लीट हो चुके हैं और फिल्म ने दो हफ्तों में दुनिया भर से अच्छी खासी कमाई की है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म का बजट तो है 300 करोड़ रुपए, लेकिन बात करें कलेक्शन की तो इस फिल्म ने शुरुआती 13 दिनों में यानी कि कल तक ऑल इंडिया नेट कलेक्शन दो आठ करोड़ सैंतीस लाख रुपए का किया था। वही दोस्तों यहाँ पर टाइगर 3 फिल्म आज यानी कि अपने चौदहवें दिन छह करोड़ पचास लाख रुपए का इंडिया नेट कलेक्शन कर चुकी है। इसी के साथ टाइगर 3 का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन दो सौ छियासठ करोड़ सत्यासी लाख रुपए का हो चुका है। तो इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 326 करोड़ रुपए। बता दो दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से 114 करोड़ रुपए कमाए हैं और इसी के साथ टाइगर 3 का जो world wide box office collection है वो 440 करोड़ का हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म दुनिया भर में 440 करोड़ की कमाई कर चुकी है और अब देखना है कि ये फिल्म 500 करोड़ क्लब में एंट्री ले पाती है या नहीं, क्योंकि आप सब जानते हैं कि 4-5 दिनों बाद Animal रिलीज हो जाएगी, फिर इस फिल्म को काफ़ी कम स्क्रीन बचेगी और कम स्क्रीन पर फिल्म के कलेक्शन भी काफ़ी कम होने वाले हैं। तो चलिए आप बात करते हैं फिल्म Animal के बारे में, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है संदीप रेड्डी वेंगा ने और इस फिल्म में देखने को मिलेंगे सुपरस्टार Ranbir Kapoor, Bobby Deol, Anil Kapoor, Rashmika Mandanna. फिल्म का ट्रेलर लोगों के दिमाग में चढ़ चुका है और ट्रेलर को ऑडियंस की तरफ से भरपूर प्यार मिला है और इसी वजह से दोस्तों इस फिल्म का जो क्रेज है वो दिन पे दिन काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है और कहीं ना कहीं अब तो ऐसा लग रहा है कि Animal फिल्म Ranbir Kapoor के करियर की सबसे बड़ी ओपनिंग लेगी और उनकी फिल्म ब्रह्मास्त्रा का जो first day world wide collection था उसे भी क्रॉस कर देगी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यहाँ पर Animal फिल्म की एडवांस बुकिंग भी आज सुबह से पीवीआर और आइनॉक्स के मल्टीप्लेक्सेस में इंडिया में शुरू हो चुकी है। वहीं विदेशों में भी इस फिल्म की बुकिंग एक हफ्ते पहले ही शुरू कर दी गई थी और सबसे बढ़िया बात क्या है कि फिल्म को विदेशों में भी एडवांस बुकिंग में जबरदस्त रिस्पॉन्स मिला, वहीं इंडिया में भी इस फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो काफ़ी बढ़िया शुरुआत कर चुकी है। अगर बात करें यहाँ पर Animal के एडवांस बुकिंग के बारे में तो दोस्तों Animal फिल्म ने ओवरसीज मार्केट में ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएसए से लगभग 300 डॉलर की कमाई की है, जो कि लगभग ढाई करोड़ रुपए होते हैं। वही बात करें इंडिया बुकिंग के बारे में तो दोस्तों ये फिल्म अभी तक ऑल इंडिया में सिर्फ पीवीआर आइनॉक्स मल्टीप्लेक्स चेन से ही दो करोड़ छियासी लाख रुपए का एडवांस बुकिंग कर चुकी है। यानी कि दोस्तों Animal फिल्म का जो world wide advance booking collection है वो पांच करोड़ छियासठ लाख रुपए का हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म को रिलीज होने में अभी भी पांच दिन का समय बाकी है, लेकिन फिल्म एडवांस बुकिंग में अभी से ही पांच करोड़ छियासठ लाख रुपए की कमाई कर चुकी है। जबकि दोस्तों कल से इस फिल्म की एडवांस बुकिंग पूरे इंडिया में सभी सिनेमाघरों में शुरू हो जाएगी। उसके बाद तो यह फिल्म एडवांस बुकिंग कलेक्शन के मामले में बॉलीवुड की बड़ी बड़ी फिल्मों को पछाड़ने वाली है। लेकिन अब अगर बात करें 2023 की one of the biggest film Salaar के बारे में तो pan India superstar Prabhas, Shruti Haasan, Prithviraj Sukumaran और जगपति बाबू की एक्शन पैक्ड फिल्म Salaar जिसे रिलीज किया जाना है 21 दिसंबर को।
अब दोस्तों इस फिल्म की रिलीज डेट में भी ज़्यादा समय नहीं बचा और ये फिल्म भी हम सबको सिर्फ 20-22 दिनों में सिनेमाघरों में देखने को मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म को लेकर भी जो ऑडियंस के बीच में एक्साइटमेंट है वो दिन पे दिन बढ़ती जा रही है और फिल्म एडवांस बुकिंग से अच्छी खासी कमाई कर चुकी है। सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि अभी तक सिर्फ Salaar का टीजर आया है, जब ट्रेलर आएगा उसके बाद तो फिल्म का जो बज़ है वो सभी फिल्मों को कच्चा चबा जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको एक और बात बता दूं कि Salaar की एडवांस बुकिंग इंडिया में तो शायद दो तीन हफ्तों बाद शुरू होगी, लेकिन इस फिल्म की एडवांस बुकिंग विदेशों में शुरू हो चुकी है और फिल्म को विदेशों से एडवांस बुकिंग में जिस तरह का रिस्पॉन्स मिला है वो काफ़ी बढ़िया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि Salaar फिल्म ने अभी तक यूएसए से एडवांस बुकिंग में दो लाख इकतालीस हजार डॉलर की कमाई की है, वही यूके से चौरासी हजार डॉलर की और बाकी कुछ देशों से तैंतीस हजार डॉलर।
यू
यानी कि दोस्तों Salaar फिल्म की जो ओवरसीज की टोटल एडवांस बुकिंग है वो तीन लाख अट्ठावन हजार डॉलर की हो गई है, जो कि इंडियन करेंसी के हिसाब से बनते हैं दो करोड़ अंठानवे लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, फिल्म को रिलीज होने में चार हफ्ते बाकी है, लेकिन फिल्म एडवांस बुकिंग से अभी से ही लगभग तीन करोड़ की कमाई कर चुकी है सिर्फ विदेशों में। इंडिया में तो जब फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू होगी तो आप सोच भी नहीं सकते कि यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कितनी तगड़ी कमाई करेगी, क्योंकि दोस्तों Salaar फिल्म हिंदी में भी जबरदस्त कलेक्शन करेगी, तमिल तेलुगु में भी और कन्नड़ा में भी। तो अब देखते हैं कि Salaar फिल्म दो हज़ार तेईस की सबसे बड़ी ओपनिंग लेने में कामयाब होती है या नहीं। वैसे आपको क्या लगता है Salaar फिल्म का first day box office collection कितने करोड़ का होगा, कमेंट करके जरूर बताएं। और daily box office collection videos देखने के लिए आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपने माता पिता का।
ले।
जय हिंद, वंदे मातरम।